हम आज़ आपको डिमेत एंकाउंट क्या है इसके विशेम चानकारी दिन जारहे हैं कैसे खेले और इसके प्या क्या फैदे है क्या आपके मन में बी कभी ये सवाल आया है कि डिमेट एकोउंट क्या है और यह कैसे काम करता आप लोगों ने इसके बारे में इंटरनेट पर बहुत से अर्टिकिस और पोस्ट देखे होंगे पर कोई भी वेबसाइट पर आपको हिंदी में जानकारी नहीं मिली होगी हम इस पोस्ट के जरीए आपको डिमेट खाता क्या है और उससे होने वाले फैदों से बाकिफ कराए देखे हैंगे डिमेट एकाउंट के जरीए ही लोग शेयर बजार में शेयर की खरी दिया बेश सकते हैं इस एकाउंट को खुलवाने के लिए आपके पास पैंकार का होना जरूरी है बिना पैंकार के आप डिमेट खाता नहीं खोल पाएंगे कुछ साल पहले जब भी आप क बेश किया है और उस कंपरी में शेयर खरीच रखे हैं पर डिमेट अकाउंट के आगमन के बाद सब दल सा गया है तो आईए जानते हैं आखिर ये डिमेट आकाउंट क्या होता है और ये इतना ज़रूरी क्यों है इसकी पूरी जानकारी विस्तार से देखतें दिमेट अकाउन्टे लोगों की दौरा शेरों की खरीजने या बेचने के लिए समाल किया जाता है इस प्रकार्ड लोग अपना पैसा बैंक अकाउनट में रखते हैं ठीक उसी प्रकार्ड लोग इमेट खाता ठीक उसे प्रकास में अपने क स्वाउन मेंतु ङूए जब भी हम अपने बैंक के वारे में जानते हैं दूसरे सबसम कह सकते हैं कि रखने की सुद्धा डिमेट अकॉंट कहलाती है डिमेट का पूरा नाम डिमीटलाइस होता है से कोटीज यानि की शेयर आज की बहुती ग्रूप से बदलने की प्रकरिया डिमेटलाइस जेशंस कहत हैं जैसे कि मैंने पहले बताया कि पुराने समय में जब भी आप कोई शेयर खरीते थे तो कंपनी आपको उस शेयर के जुड़े दस्तावेज भेजती थी वह इस बात का सबूत था कि आपने शेयर में निवेश कर रखा है पर जब भी आप शेयर बेज देते थे तो सबसे पहले वैज असाबेज कंपरी के दफ्तर में जाता था वहां पर कंपरी द्वारा देखा जाता था कि जब अपने शेयर बेचा था तब उसका भौक क्या था और उसी के मताबिक आपको पैसा मिलता था यह प्रिकडिया काफी समय तक खराब करने के साथ साथ जटिल भी थी असलिए जाता था लोग शेयर में निवेस करने से बचते से सो फ्रेंड से आपको मेरा यूट्यूब चैनल इंड़ेट पसंद आया हो तो इसको लाइक को सब्सक्राइब करते हैं पिलते हैं नए वीडियो के साथ जाह जाह भारत